Hello everyone, welcome to my Hindi Gyan Bodh YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम PhD admission की डिटेल को कवर करेंगे, जो कि निकल के आई है बिहार से वीर कुंवर सिंह यूनिवर्सिटी एरा से। तो इसकी वेबसाइट पे जब आप विज़िट करेंगे तो यहाँ से आप लॉगिन और रजि, न्यू रजिस्ट्रेशन हो पाएंगे अप्लाई करने के लिए। और इसकी अप्लाई करने की जो अंतिम तिथि है वो सत्रह मार्च दो हज़ार चौबीस रहने वाली है। नीचे हेल्पलाइन नंबर दे रखा है, साथ ही यहाँ पे डाउनलोड करने का नोटिफिकेशन दे रखा है लिंक, इस पे क्लिक करेंगे तो नोटिफिकेशन को आप डाउनलोड कर पाएंगे। तो मैंने नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लिया है। मेन मेन इंस्ट्रक्शन मैं आप सभी को बता देती हूँ कि इस यूनिवर्सिटी में क्या-क्या मांगा गया है। Through interview plus entrance test के थ्रू आपका पीएचडी में एडमिशन हो सकता है। यहाँ पे जो इसकी अंतिम तिथि वही सत्तारह मार्च रहने वाली है और रिटन एग्ज़ाम टेंटेटिव यहाँ पे थर्ड वीक ऑफ अप्रैल रहने वाला है। और वेबसाइट से एडमिट कार्ड आप एग्ज़ाम मतलब week a week before the date of written test, तो रिटन टेस्ट के वन वीक पहले आप डाउनलोड कर सकते हैं एडमिट कार्ड। जर्नल इंस्ट्रक्शन क्या दे रखी है, वही फाइव परसेंट का relaxation S C S T, E B C, O B C, different able category को मिलने वाला है। फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स जिनके हैं पीजी में वो अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे एग्जेम्प्ट कौन-कौन रहेंगे रिटन टेस्ट से, जिन्होंने U G C NET, C S I NET, GATE, M H R D, scholarship, teacher fellowship, D B T, I C A R, D S T, ये सब कर रखा है जिन्होंने, चेकआउट कर लीजिएगा कौन-कौन एग्जेम्प्ट रहेंगे। उसके बाद एंट्रेंस फीस यहाँ पे general, B C, E B C, E W S के लिए दो हज़ार रहेगी, जो कि बहुत ज़्यादा ले रहे हैं। S C S T disable women के लिए पंद्रह सौ है। और जो एग्जेम्प्ट रहेंगे कैंडिडेट उनको भी फॉर्म तो अप्लाई करना पड़ेगा ना, तो उनकी भी यहाँ पे फीस लगेगी एक हज़ार रुपये। पेमेंट ऑफ फ़ी का जो रहने वाला है वो ऑनलाइन थ्रू रहेगा। सब्जेक्ट यहाँ पे मेंशन कर रखे हैं, पहले नंबर पे ही हिंदी है, तो सुनिए पहले नंबर पे ही जो हिंदी है, मैं हिंदी से ही अपने चैनल के माध्यम से PhD update plus assistant professor job update देती हूँ, जो स्पेशली हिंदी सब्जेक्ट से निकल के आती है। आपको भी पता है जब तक हमें पता चलता है डेट निकल चुकी होती है, तो डे बाय डे इसी तरह से असिस्टेंट प्रोफेसर प्लस पीएचडी की अपडेट अगर आप चाहते हैं तो मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिए ताकि बाकी भी इसका बेनिफिट ले सके, क्योंकि कोई और चैनल नहीं बना है ऐसा जो स्पेशली हिंदी का ही अपडेट दे आपको। तो मैं स्पेशली हिंदी का ही अपडेट देती हूँ। वैकेंसी तो बहुत निकलती है हर दिन और पोस्ट भी बहुत निकलते हैं पीएचडी के, एडवर्टीज़मेंट के, लेकिन मैं वही अपडेट देती हूँ लेकिन जिसमें हिंदी सब्जेक्ट होता है। तो यहाँ पे डिपार्टमेंट दे रखे हैं, मेंशन है, आप चेकआउट कर लीजिए वीडियो को पॉज करके। मैं नीचे स्क्रॉल डाउन कर रही हूँ। उसके बाद जो आपका रिटन टेस्ट होने वाला है, रिटन टेस्ट यहाँ पे देखिए दो रिटन टेस्ट होगा दो पेपर का, टू पेपर ऑफ हंड्रेड मार्क्स। तो यानी कि पहला पेपर हंड्रेड मार्क्स का होगा जिसमें आपके objective multiple choice question on qualitative and research aptitude के बिहाफ पे रहेंगे और पचास क्वेश्चन रहेंगे दो मार्क्स के, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। पेपर का टाइमिंग एक घंटे का रहने वाला है। पेपर वन का जो सिलेबस है यहाँ पे मेंशन कर रखा है वो आप छः तक one two three four five six, तो इन सारे क्राइटेरिया से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसके बाद पेपर वन में जो क्वेश्चन की मार्क्स होंगे, नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे, उसका पूरा प्रोफॉर्मा दे रखा है, वो आप यहाँ पे चेकआउट कर लीजिएगा, जिसमें computer, ICT, environmental data interpreter, numerical, logical reasoning, language aptitude, research aptitude. तो वही आपका जो नेट का पेपर होता है पेपर वन, उसी की तरह ये सिलेबस है पूरा। पेपर टू में यहाँ पे देखिए जो आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक होगा, पोस्ट ग्रेजुएट लेवल का होगा और यहाँ पे जो आपका टाइमिंग रहने वाला है दो रहेगा। और यहाँ पे जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे सब्जेक्टिव, डिस्क्रिप्टिव, ऐसे टाइप क्वेश्चंस पूछे जाएंगे एग्जाम में। ग्रुप ए बी सी करके यहाँ पे एग्जाम पूछे जाएंगे, देख लीजिए यहाँ पे कितने। ग्रुप ए में हंड्रेड वर्ड्स में आपको एक क्वेश्चन मतलब लिखना है, आंसर करना है। ग्रुप बी में टू हंड्रेड और ग्रुप सी में फाइव हंड्रेड वर्ड का आपने क्वेश्चंस का आंसर अटैम्प्ट करना है। और यहाँ पे timing form and duration of PET, तो यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड पेपर का टाइमिंग दे रखा है। फर्स्ट का eleven to twelve वो पी एम, सेकंड जो आपका सब्जेक्टिव रहेगा उसका one to three P M, ये आपका टाइमिंग रहने रह, रहेगा एंट्रेंस टेस्ट का। और मेरिट लिस्ट यहाँ पे कैसे बनेगी उसका टेबल दे रखा है, इसके थ्रू आपका मेरिट लिस्ट बनने वाला है। तो ये टोटल पाँच पेज का ही नोटिफिकेशन है। website link मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इसी तरह की अपडेट अगर हिंदी सब्जेक्ट से पीएचडी और असिस्टेंट प्रोफेसर की चाहते हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।